दर्शुक नमस्कार डॉक्टर.com इसकारकर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट संजे मिरे और आज हमारे साथ शहर के एक ऐसे डॉक्टर एक ऐसी परसनिटी आज खास उलाकाच इसकारकर में बीसिन के स्टूडियो में आई हुई है हम उनके बारे में बता दे कि आज के हमारे जो मेमान है वे डॉक्टर चंद्र सुरेश दोंगरवार सहाब है जो कि आज हमारे स्टूडियो में आई हुए है डॉक्टर.com इस कारेक्रम के लिए तो दर्शकोर डॉक्टर.com इस कारेक्रम में आज के अमरे मेमान डॉक्टर चंद्र सुरेश दोंगरवार जी इनसे तमाम इशों के उपर में बात चीप करना जरूर चाहेंगे लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू इनके बारे में के सत आपका जो जनम है गोंदिया जिले के गोटा बोडी गाउं में हुआ था और डॉक्टर डॉंगरवार साब आपने वईद्य की जो आपकी पढ़ाई है BMS आपने नापूर के श्री आयरुवेधिक कॉलेज में की है आप पिछले 26 वर्षों से इस वईद्य के सेवा में कारे इसर होता है ऐसे गाउं में जाकर आपने जो वहां जो मरीजों की सेवा दी है वो तारीफिक काभीर है दर्शकों इतना नहीं तो डॉक्टर साब ने 2018 से सर आब जिले के तासिल उम्रेट के अंतरगत आने वाले पाजगाउं यहां पर प्राथमिक आरोगे केंद्रे वहां क कि आप मुख्या वईदे की अधिकारी के तोर पर बखरूपी के साथ कामकार भी कर रहे हैं तो दर्शकों यह था डॉक्टर साब का परीचे जो बहुत बड़ी परसना लेटी है और अपने आपने इन्होंने बहुत जागा काम किये है कई मरीजों की सेवाई की हैं जहां को लोग जिनकी माली हालत थी जो कमजोर थे जिनको कोई देखने वाला नहीं था उनकी सेवाई देने वाला कोई ही था ऐसे में सर ने अपना पूरा जीवन समतित किया है और पिछले 25 और शों से लगातार काम करने तो आईए सिगारू करते हैं सर के और उन से जाना चाहेंगे जिस तरह से आपका यह संगर्ष रहा है तो मेरा सवाल है कि वैद्धी के शित्र में आप आये कैसे क्या ऐसे आपको लगा कि मुझे इस डॉक्टर की फिल्म में आना चाहिए नमस्ते जी आपने मुझे मेरे जिंदगी के संगर्ष के बारे में और वैद्धी के और सेवा में क्यों आए यह पूछे है मैं आपको बताने में मुझे हर्स हो रहा हूं जो भी दर्सक यहां देखेंगे वह कुछ न कुछ यहां से आगले वाले आने वाले डॉक्टर्स लोगों के लिए काफी वह उच्छा जनक होगा एक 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 सो शाट लोगों के आबादी में मेरा जन्म हुआ था उस गाव में चारो तरप से नदी-णालियों से घीरावा गोटा-बोडी नाम का गाव है जिए गोटा-बोडी का मतलब होता है कि ऊस गाव में पथर है वह पथर अगर ढूप जाये तो और फ्लो हो जाती औ मेरे दूसरे चाचा की लड़की थी उसके नाम दर्ज नहीं हुआ उस वक्त लेकिन मैंने पढ़ाई की जीद नहीं छोड़ा मेरे दूसरे चाचा की लड़की थी उसके साथ में उसके पीछे पीछे जाता था उसके उनका मार ना एक बहुत-बाई प्यार से भरा हुआ था और उस वक्त मुझे लगा कि मुझे पढ़ना चाहिए और जब मैं वह स्कूल नहीं थी एक मंदिर था तो मंदिर में चार डेरिया डाली हुई थी उपर से वह पत्ते डाले हुए थे जामुन के और वहां पर हम पहली में तो मेरा नाम ही नहीं था लेकिन वह मेरे चाचा की लड़की थी उसके साथ में मैं बैटके बिल्कुल वह पहली से चौती तक के जो पढ़ाया जाता था एक ही तीचर था वह टीचर के कारण क्या हुआ था तो वह जो चौती को पढ़ाता था पहली को पढ़ाते थी वह चौती तक के बच्चों को आ जाता था चाहे गनित का रहो या कोई कवीता रहे एक उस वक्त लाड़की बावली होती माजी एक वह कवीता चौती की लेकिन मुझे याद रहत अब रहा स्वाल की ड़क्तरी पेशा में आया थे यह मेन मुद्ध है ड़क्तरी पेशा में आने का एक ही मकसद था मेरे पीछे में की यकि की यह वो एक बाड में एकम डृरी मेरी चाची जो थी छोटी वाली उसको लेकशा अका था थो वसक्लत नाला करता था और और दॉक्तर झातIST यह ऑर क्सक्रिना रहे थीक्रोंut sure तो फिर गोंदिया से एक डॉक्टर को बुला गया लेकिन वह गोंदिया से जब डॉक्टर आया तब तक के इनका देहां थो जुका था मेरे जो चाची के बच्चे का तो वह बहुत दर्दना घटना थी उसके दो महा जाने के बाद में तीवाली के लगभग दो-चार दिन प पर एक कोब्रा निनात साब ने उनका दौंस किया और वही पर उनकी देथ हुई और वह बंडी पर मेरे को बिठा के वहां लेके गया कि उसका पोस्ट माडम करना है करके तो गये वहां डॉक्टर तीन बजे तक कि आये नहीं पोस्ट माडम हुआ है नहीं हम थग गये सब ज सब्सक्राइब कर लिए और बस मौत्माटिक कहें और फिर मेरे बाल मुढवा लिए पूरे के पूरे बाकि किसी ने नहीं मुझे बाल मुढवा लिए तो मुझे लगा कि यह सब लोगों ने मेरे क्यों बली दिये हैं यहां पर चड़ा लेकिन मैं सोचा कि नहीं वह जानो दोक्तर बनना है और उसी दीन से वह प्रेजना जागी कि मुझे डॉक्तर बनना है तो डॉक्तरी फिल्ड में आने का प्रन कर लिया उसी दिन से मुझे यह तक के मालूम नहीं था कि ना पढ़ाय करना पड़ता यह करना पड़ता लेकिन मेरे पिता जी को मैं धन्यवाद द ताकिज में बसे राता यह और स्याम को टूरिंड टाकिज रहने का टिकेटे फ़ाड़ता था और तो याद करता था और लेकिन कुमार बोलते कि सिकियों और इंशानों में यही फर्क है कि इंसान कभी अच्छा हो सकता यह जय और वीरु चोर डाकु जरूर लेकिन इस इंसान है और वह इन्सानियत का पार्ट मैने सोले पिक्टर से पड़ा हुआ वसी दिन से यह हो गया कि मैं मेरे बाल मेरी चाल मेरा सब पहराओ अगर अमिताब जी से करने लग गया और दाइला वही बोलते रहा और बस उसी से मेरा सफर शुर्वा मेरे पिता जी ने वह मेरे गाओ के पुलिस पाटिल थे उस पुलिस पाटिल से एक साइकल मंगी दसवी का रिकार्ड पच्चासी में आया था मेरा तेरा जून को लेकिन मेरे को पहुचा आगया एक जुलई को पच्चासी को नाखपूर में वहां नाखपूर में पहुचाने के बाद में वह आते समय भंडारा के बाद में मौदा के साइड में आके हमारी स साइकल पंचर हो गई हम महाल गाव में रहने का सोचे लेकिन दो-चार लोग आए हमारी तलासी दिये मेरे पास में उस लग दो रुपे थे वह दो रुपे लेके गए कोई दारुआरु पीने के साधन में लेके ती यह क्या पड़ेगा इधर वह फिड़ा चोड़के इधर आ गंगाबाई घाट तक के हम साइकल में धकल रहा था पिताजी चला रहते आगे साथ बज़े देखते तो कोई दुकान नहीं शुरू हुए थी लेकिन के नाम के जनरल स्टोर साइकल स्टोर वाला आया उसको बोले वह साइकल दुरूस्त करना है तो बोले मैं जाड़ों पो साइकल भी नहीं जाती थी पैदल पैदल गए उन्होंने पिता जी ने बताए कि यह मेरा लड़का आपके हां रखके जाता हो इसका एडमिसन करा देना और वही साइकल लेके पिता जी वापस आ जाए उसके बाद में कभी मेरे तरफ आये नहीं उस दिन से वह रिक्सा चला हो गए कासा करेंगे हतास नीरास ओके हो जी साइकल स्टर के पास में अरो वहां बैठा रहता था उसको पेंटिंग लिखनाविट ना धना कर देता था रूपतर दो तीन दिन के बाद उस साइकल स्टपर में एक टेलर आया ठैलर ने बुछाने के बाद में के बात पन्हें के अधर काम दिये एक सख रहा और चिलर के ऊपर उनका टेलर का नाम को उसने चिलर चिलर ने के बात में क्या हूआ कि मुझे लगा कि यह कि उनको पूछत ने बोले कर दिए वे सब्सक्राइब कर दो को इत्ता है कि अगा बॉला वह था नोने बोला ये जो इंसन अया है यह जो नडका आया है इसको साइंस पढ़ना है उन्होंने बोले कि यह तो हमारी प्रोसेजर कम हो गए लेकिन मेरे स्याधी के बाद मैं आता हूँ हो सब्सक्राइब कुछ करूंगा इस बच्चे क्ले क्योंकि इन्होंने बहुत कम समय दाखला आखिरी में दाखला उसने चार पास दिन बाद हुआ और मेरे को लिजा यह की एडमिसन उनके आखा कैंसल हो था वो कैंसल होने के बाद में मेरे को साइंस में दिला और मैं साइंस पढ़ा कुछ टीचर लोगो ने थी यह भी बोले ती आखड़े साही इसको आर्ट या कामर्स में दिलवा दो लेकिन वह जो है मुरार कर जी उसन में दोक्टर बने गया और मुझे बड़ी खुशी है दोक्टर बनके मैं हर जगह जाता हूं तो लोग बड़े आतुरता से मेरा स्वागत करते हैं विल्कुल विल्कुल तो देखा तो इस प्रकार से जो एक सफर जो रहा है बहुत ही बिकट सफर रहा है हर किसी के जीवन मे जो प्रकार को मोड आते है जब भी कोई बड़ाइभी बनता है तो उनको इन कफेना और इस कहिते ही सब्सक्राइब दूर करता है कैने का नकषिए क्या है कि हम supplied raha सब्सक्राइब धूर करता है निकल निकलना हो लेए अधार बुक्त बनने की की चाहिए निकलना हुग्ट्राइब को कुछ 가까 जो निकलन दूर किता है अव्हाल कर में संयती हुग जागरी थी तो एक द्यास आया हुआ एक खड़गाव से नावजवान कुछ भी बन सकता था मकर डॉक्टर बनने की तब ठानी जब इनके चाची का निधन हुआ और निधन हुआ इसलिए नहीं बलकि जिस वज़े से निधन हुआ उसके बाद इनके इलाज नहीं मिला वह बा प्रकार से यह घटना हुई है यह भौईशन एक किसी के साथ में ना हो और मैं अच्छी सिवा दिऊंगा एक पैशन था और जिसके चलते काफी मैनत की जैसे कि उन्होंने बताया कि सैकल के दुखान में काम किया इनके पाद 2 रुपे थे तो किसी ने 2 रुपे तक के लूट लिया और शरब पिने गया और यह लड़का क्या पढ़ेगा ऐसा नीचे दिखाने वाले आज भी कि आज भी समाज में कई ऐसे बड़े हाइट कॉलर लोग है जो दुसरों को नीचा दिखाने के लिए भरकस कोशिश करते हैं लेकिं राहे उन्हीं ही मिलती है जिनमें कुछ करने का होसला होता है और यह होसला था डॉक्तर चंद्र सुरेश डोंगरवार जी में जिन्हों ने काफी संगर्श किया और BMS किया उसके बाद में डॉक्टर बने अब सर यह तो रहा आपका बहुत ही बड़ा सफर मेरा सवाल यह था कि अक्सर रोग शहरों में या बहुत करना चाहते हैं लेकिन आप ऐसी जगों में काम करने के चाहिए अपकी डूटी लगाई होगे आपके अस्किताल वालों के बोज़े से नकसल ग्रस्त जो एरिया होता है वो किस प्रकार का होता है यह तो कोई बताने की बात नहीं ऐसे इलाके में जाकर और वहां के आदिवासियों हो या अन्य धर्म के जाती धर्मपंत के लोगों उनको सेवा दना बहुत बड़ी बात होती है तो सवाल ही मेरा यह था कि जब आ को में जाकर आपने जो वहां पर सेवाएं दी है कैसा रहा आपका क्या चरत आपके मन में यह बहुत संजे जी आपका धन्यवाद की यह सवाल कोई मुझे आस तक के पूछता नहीं लेकिन आपने पूचा है तो इसका जवाब बहुत सुन्दर है बहुत अच्छा है जो के कउजना ही कि पिप्षक पाली से लेके चवति तक के बच्चों का सव टक्क होना चाहिए और वह चेकल ने जो भी यह अधीक यह जो भी ऐडूसी हरनिया ऑर जो भी डिसी जह वह गवर्मेंट को देना था और जो यह करने वाली थी कि डिटेक्ट करके प्रियाप कास उसक बच्चों को चेकप किया मैंने पूरा रेकार्ड में गॉपने के बार में हमारे डायरेक्टर आये सुबास साडूं के लिए और पंडित सर थे नाखपूर में और एक पपेड़ सो की जन्जा गुरूती के लिए लोग नहीं आते थे उसके लिए तो वह सो में जब मेरा प्रे एक जिले में अगर पोच जाए और हर जिले में एक एक डॉक्टर ऐसा मिल जाए तो क्यों नहीं हम सुरुआ गट्चुली से की जाए तो तब मेरी पोस्टिंड डायरेक्ट गट्चुली की गई और गट्चुली में भी कहां की गई कि जहां 50 km तक के पैदल जाना पड़ता अज पड़्य फिलेक्ट्रिसिटी गई है जाके देखा तो जाते जाते डास्ते में वहां बहुत बड़ी नदे थी बादे नदी करके एक सदेड़ किलो मेटर का उसका पात्र है जब वे जब उधर से मैं जह इधर किनारे पे था किनारे से मेरा मेल और जब पानी में इल रहे थे तो थोड़ा देर लेकिन जब वस्षाती तक पानी आया और वह जब निकलने लगए तो तो नवक्री नहीं करना चीए मैं तो डुबह जाओंगा बैजाओंगा इना लेकिन उन्होंने हिम्मत ना हारते हुए अपना सारे जो रेकार्ट होगा सर पर उठा लिया और बस आ रहे थे जैसे पैसे दोनजना एक में किसार मैं बोला जब यह लोग आ सकते हैं मैं डॉक्टर हो इसलिए हम आ गए लेकिन आप नहीं जाओ तो मैंने ठीक है मैं जाओंगा वहाँ जैसे पैसे उनको सोचा गाड़ी वहां रग दे और गया तो साथ दिन उदे नहीं रहा आया ने जाके देखता हो वहां पर क्या हुआ तो स्कूल जो है ना इमली के पेड़ के नीचे भर र दो बच्चों को हर दिन लाते थे और वहां पढ़ाते थे जब अरदस्ति उनसे पढ़ाना तो छोड़ो उनसे कुछ खाना पकवाना यह करना यह होता तर भी बाद में सब मिलके सब को यह की साथ पढ़ाते थे मैं भी पढ़ाने लग गया हुआ और आजिवासी कि जो जो तालू का ऐसे है कि सव तक्के नक्सलग रसता है सव तक्के उसमें आता है कोर्ची धानोरा यर्टापली भामरागड अहरी और सिरुंचा सिरुंचा का कुछ पार और अहरी का कुछ पार दो-चार किलोमेटर स्थानिक गाउं से लेके यह थोड़ा सा सहरों में आने लगे लेकिन आज भी वहाँ पर यह घटनाए होते रहें कुछ मुल्चेरा का भी भाग आता है यह बाद में बने हैं तो यह पूरे के पूरे में हर गाउ में मेरे साथ में एक गाड़ी में अनाज रहे चाता दूसरे गाड़ी में थीसरे गाड़ी में मेरे करमाचारी चौते गा किया करता था और वह सिबिर लेने के बाद में एक लोगों में जोस आगया कि नहीं ऐसा भी कोई डॉक्टर है बहीं कि दो-चार गाड़ी या लेकर आता है और हमको रागभर इलाज करते रहता किसी को किसी के घर में खटिया नहीं रहती तो तो नीचे आई वी सेट नहीं रहती तो पेड़ के नीचे में पेड़ को रसी लगा के नीचे में असलाइन वगर लगाना डिलेवरी का पेशंट है तो डिलेवरी करना ग्यास्ट्रो वगर रहे तो वही पर इसलाइन लगाना एपिडेमिक फिवर के कैसे से उनी को वही दवाई इंजेक्शन लगर सब मैं किया करता तो और उस वक्त इत्ता मज़ा आता था कि लोग पुझा करते थे पाव पढ़ते थे तो मुझे लगा कि ये सई जगा पे मैं आया हूं डक्टर बन के ये जगा मैं छोड़ के कभी नही देखा करते तो यह बहुत मज़ेसिर है वहां पे और यह लोगों ने मुझे वहां मैं अगर आज सक्सेस्पूल डॉक्टर हूं तो वह पेसंट का भरोसा है कि जो मेरे उपर किया कि आप इलाज करो वह अब्स्ट्रक्टर डिलेवरी दो दो तिन तिन की लेबर पेंड में स मेरे मेरे को करने का चांस वह मिला मेरे उधर के मैंने 25,000 टेलेवर्य किया जो शहरों मे रहा रहे तो साइड ही महीं हुआ रहे यहां मैंने कि और आज वह 25,000 दीलेवरी में से कहलों पोलिस लग गए कोई नर्स बन गई कोई घ्रामसे बन गया कोई तलाटी बन गया और जो यह देखा करता था तो यह था वहां और वह पुजारी आने नहीं दे रहा तो मैं वहां गया मेरे आरों के सेवक नाइक जी है निशान नाइक उनोंने लेके गए उसी के घर में तेरी पुजा भी चालो और इस वे चालो मेरा वहां बजके एक अंगनवारी सेवी लेकिन उनके पुजारी को मैं ने रोख सकता क्योंकि वहां पर वैदू पर आज भी भरुसा नभे टक्के रखा जाता है तो यह जो जहर जो होता है यह दवाई से तो उनके जो पर्टिकुलरी जो इंजेक्शन निकले है उनके माद़ा से उसको कम किया जाता है लेकिन वह उनमें पावर रहता है और उसे के चलते हैं यह जो काम काश करते जिसको पूजा भी बोलते है और उसका जहर है वह शरी है जो जानते हैं यह जो बरुजा जो आज भी जारी है लेकिन एक बात होता है कि विज्यान ने भी इतनी प्रज़ती कर ली है कि आज ऐसे इसे इंजेक्शन निकले है कि स्नेक काड भी ले अगर उसका सही समय पर इलाज होता है तो व्यक्ति बढ़ जाता है यह सबसे बड़ी अच्छी बात है दर्शको जैसे क कि डाक्टर चंद्र सुरेश दोंगरवार जी इन्होंने जो अपने जो तज्यूर्वे जो अनुह जो बयां किया है वो काफी मज़ेदार किया है लेकिन उनका एक अनुह इस प्रकार का बता है कि पेड़ को लैंप लागाते हुए खटिया पे वो चाहिए कोई प्रेजिंस तो इसी प्रकार के बाबा आंटे इनका जो सफर रहा था उस समय में तो इसी प्रकार का था और आपका वी सफर वैसा ही चल रहा है सर मेरा एक सवाल ये भी था कि आप इतने कामकाज के उसके बाद जब आप नाप्पूर आए आज तो आई ये महौल आपका है महौली कहना चुनगा कि फिलाल में आपके पास दो पीएसी और उसके अंतरगत आने वाले दो स्वास्त उपकेंद्रा समाल रहे हो ये सब काम कैसे कर लेती हैं बहुत अच्छी बात है कि गट्चुली ये एक ऐसा प्लेस है कि वहाँ काम की कमी नहीं है सिर्फ दिल से काम करने वाला होना चीए बाबा आम्ते जी मेरे प्रिर्णा स्त्रोत वहां रहे है जब मैं भाम्रागर गया औरुका देखा तो बहुत बड़ा फाइस् लोग मानते थे उनको नमस्कार किये उनको कि गये और वह उनको दो गोली देता था उनका आराम होता था तो यह बहुत बड़ा फेथ है तुम प्यार से अगर पेशन को कुछ भी दे दो तो एक थोड़ा देर उसको सपोर्ट आ जाता है कि वह हो जाए लेकिन लाइन अप ट सब्सक्राइब जाना पीजे नामनी जना है लेकिक चुर्ण बार पाज़ बना है अगर जाके देखो तो वहां पर हो ही ऑच स्कूला करके पहा जब मुझेट किया तो यह बच्चा था और उच्छे तीचर थे अब यह बच्च्छा कम तो करे कि पढ़ने की किसी को एक इरभी वह स्कूल खोले और वहाँ पर भी जाके मैंने इलाज किया हर गाव में उसी तरह वह जो धरती है वहाँ पर हर फिल्ड में मैंने किया इम्मुनाइज़ेशन नहीं करते लसी करन जो लगाना थी यहां वह प्रिवेंटेबल है एक्षिन प्रि प्रोग्रम था कि वहां दत्तक भामरागड दत्तक तालू का है राज्येपल साथ का महामाहिन राज्येपल तो उस वक्त 11 जनवरी 2004 को दवरा था मुझे लगा कि मुझे मेरे डेपुटे डायरेक्टर और अद्यक्स साब इन लोगों ने बताए कि नहीं आपको महामाहिन साब आ रहे तो उनके लिए आपके उपर जिम्मेदारी दी जाती कि वहां नो स्कॉल पर यह सक्टामी करना है यहने स्वी करना है लेडिस तो करती नह तो वह लोग जब नहीं आते तो मैं सब्सेंटर लेवल पर उजारी के घर में वहां जाके उनको बोलता था कि तुम यहीं रूखो दवाथना आने की ज़र्वत नहीं मैं खुदा हूंगा मैं एक गाड़ी में मेरा आटो कलो का ड्रम दूसरे गाड़ी में मारी पूरी ट्र बात करके अंदेरा था लाइन नहीं तो टार्ज के लाइट में कभी केंडल के लाइट में और पास्वतीन एंस वी करके वह एक रिकाड़ है मेरा ऑप्रेसल करने में कि जो लोगों ने बहुत सराम हुझे और यह किया और वह कारेकरम के बाद में में मेरा ऐसा नाम हो गया कि नहीं ऐसा रहे गया तो हमारे बहुत बड़ा अच्छा है और हर कोई प्रोग्राम में कोई शादी के बोला था तो कोई बारसे के प्रोग्राम के दिले हो यह बारसा करते तो बाद में वाला भी पेश ब्लाता था बढ़कर को इते सारे ट्रेश कि हम हर स्पेशालिस भेजने से अच्छा है कि डाक्टर को स्पेशालिस्ट का ट्रेनिंग तब 172 मेरी अलग-अलग ट्रेनिंग और मैं अलिन वन डॉक्टर बना गया में वहां पर सब कोई भी सर के बाल से लेकर पाव के नकुन तक कोई भी डिसीज हो जाए तो वह करने का ज मेरे को हर बड़े लोगों का साथ मिला है एक सवाल मेरा ही जय भी था कि अधिक तर जब से चुनावाते हों तो नेता उसके कारिया करता निकल पड़ते हैं लोगों को क्या समस्य है लेकिन आप एक डॉक्टर हुए और आपने अधिक तर कई किलोवीटर तक का सफर किया है क लोगों कें पूंचेव क्क परिशर में लाकू में आपने आप ने गये वहां की तो मिरा स्रश्वन है किसरजब ऑप यहां कि सेवाइन सिफकें, कि अधन काते हैं उन लोगों की मुक्षय समस्य की उती है कि भर है विर्श ब्राबर स्थी이े है, वो यह निसे में आपना कинки along में ब्राग्राव कर जाते हैं अगर केत में जाते हैं तो चीट में तो ठाहिता है तो क कि आदने चाही है फूबे का लोना चाहया उनको नइछाइए वह नहीं अ उसको काटके खालेते मौवा फुल चूनके रखते उसका भी थोड़ा सा दारू निकाल लेते हैं तो दारू पीते नहीं अगर वह दारू पिया रहते तो आज सब को लिवर सिरोसिस हुआ रहता दीन भरे का वह जो किया हूँ मेहनत रहती हो तो स्याम को लिमिटेड अगर एक चमच मौवह फुल का रज्जूस देना थो आप जैसे मिरे सहभ है रखते हैं तो आपको यह मिलेगा उनको वी क्हुंच उनको कमने और जादश नहीं टो खाने पिने की चीजह वह खुद कमा लेते हैं मेहनत है रहते हैं उसका भी वह इय बर्त रहते हैं तो तो इस प्रकार की यह समझ है इन लोगों की अगर सरकार या प्रशासन जैसे कि इनने कहा कि आज भी कई ग्रामियों के जो इलाके है उस आजिवासी पॉलिशर के वहां पर बीजली नहीं है, सडके तक नहीं है, नामात्र काग्जों पर यह बनती है, हकिकत में बनना चीए, क् यह देश का विकास हो रहा है, मगर देश का जो एक हिस्सा है वहां का विकास नहीं हुआ है, इस वह प्रशासन जैन दें, तो बहुत अच्छा होगा, क्यूंकि देश आजमाद में 75 वक्षोर रहे हैं, मगर आज भी विकास कुरी तरह से नहीं हुआ है, इस से उन लोगों क से आपने ताजगे भरी है, जो उस्सा है, जो उर्जा है, और दिन भर मैं देख रहा हूं, पिछले कई महिनों से आप दिन भर दोड़ बात रहती है, क्योंकि आपको बहुत पहले इस स्क्रडू में बुलाय गया था, आज दो मिने के बाद आपने समय दिया, दिन भर आप कोई भी काम अगर करना है, कोई भी काम, अगर हमने को पार कर लिए कि समंदर तैरना है, तो समंदर तैरने के लिए कोई छोटी मोटी बात ही नहीं, उसके लिए हुसला लगता है, इसलिए कहूंगा, को तैरना है तो सागर में तैरो, तैरना है तो सागर में तैरो, गाव के सब्सक्राइब नदीम के नालों में क्या रखखा है और कोई वी काम करना है तो इस दिल से करें तो मैं हर काम यह जो को पर उपर लेवल नहीं से में जो सब्सक्राइब कर सकते हैं कि जिसके उपर हम भरोसा कर सकते हैं और हमारे काम सव तक के बराबर कर देंगा आज भी मेरे नाम से बोला जाता है कि वह एक बंदा जहां है वहाँ काम देखने की जरूत ने पड़ती वह काम काम करने का और शकूप है जो लोग घर बैटे अपने रेकार्ड भर लेते या कुछ कर लेते और थोड़े से नवक्री में खूस हो जाते हैं तो मैं बोला कि यहा गंटे में काम करके अगर 10 गंटे में जाता है तो फिल्ड में जाके देखता हूं तो यह बंता है लोगों पहिछन शाय लगते हैं उनके जो ना बताने वाए डिसीज बताने लग जाते कि शर मैं दवाखाने में तो नहीं आया हूं लेकिन मेरे यहां पर कुछ हैं मेरे इन जुने उरजन कासे अगर काम करने चाहत हो मजबूती से जो काम करते है उर्जा उन्हें आती है बहुत अच्छे बात अपने कही है और युह कंई किसी की तारिफ नहीं होती होती और कोशिच करने वालों की कभी हाव नहीं होती डुगरण साब अगला सवाल मेरा यह भी था कि आरोग की सेवा तो हर कोई दे रहा है आरोग का जो स्तर है कभी 19 कभी 20 भी होता हुआ दिखाई देता है कई लोगों तक आरोग के सेवा या ने स्वास्तों सेवा पूंचते भी नहीं और कई जोग भी इतनी पूंच जाती है कि दे आरोग के सेवा का दरजा और इस दरजी को कैसे बढ़ाया जा सकता है क्या उपाई होजना हुआ चہले क facto तब्दिली के साथ में अपन रखे तो तब्दिल के साथ में काम भी करना चाहिए उसके लिए अगर तुम्हारे हो काम की जैसे गाइडलाय ना की उसको काम देंवस्wegen सुबह से लेके में काम satka crimes प्रति बहुत ही जागरूक इमानदार और बिल्कुल उसको समय में करने का एक प्रतिग्या खुद को करना पड़ता है इस प्रतिग्या करने के लिए हमारे जो उपर से जो अभी वाट्सप का जमाना है सारे मैसेज उपर के आदे सब यही पर ही आते हैं वाट्सप पे अगर से आया है का हमारे डारेक्टर साथ में आसे छोड़ाई कि नहीं कल अपने को दस सेशं के जगह 15 शेशन करना है तो हमारे निगरा दरे से सुरुती काम बला एक ुसरे दिन 7 बज़े सुरू होता है लेकिन प्लानिंग रात नहीं हो जाती है इसे अगने ब्लानिंग्या यह तो इन लोगों ने मेरे को इत्ती उर्जा भरी किन्ति तुम करो जो हो देखेंगे उनके साथ-साथ में जो अधर गाउवाले थे उन्होंने भी सरपंच का मिला ग्राम पंचायत मेंबर का मिला वीडियो का मिला थासिल्दार का मिला वो तो बोलते थे कि वास आप हो तो हम हम को आपके पीछे में और आना पड़ा रहता हो काम करो तो जब जो इंसान काम करो बोलने के पहलें हो जाती उसके तो क्या को स्कूलर क्यों करके अगर इंप्रूमेंट से में चर्ष आध मेरे को इन सभी का साथ मिलने के बाद उसके साथ में है उदासा है है बहादूरा है बेशा बेलतौरी वीड़ा हरी यहारी है है उदर यह अपना पिपड़ा है तो यह है खरसोली वगरे है यह सारे जित्ते भी गाव है बहात्तर गाव का काम मेरे तरफ है ग्रामिन नाखपुर का जित से सेंटर मेरे को ठाकरे सर ने मेरे पास में स्टाप कम था तो जी एमसी के जो है पंद्रा सिस्टर नर्सिंग के उन्हें ने दिया और वह सब काम करवा है को आज भी सुरवात हुई तब से भी अवर्ड रहे आज भी है और हमारी उम्मिद है कि हम सव तक के वैक्सिनेशन के और यह करने के लिए मुझे जिल्ला लेवल से पूरा सहयोग मिलता है मुझे वैक्सिन भी जित्ता चाहे उतका मैं मंगू तो तूरंट एवेलेबल हो जाती है तो हम स्वायम जाके कई पोर्शन इनके बनाये थे उस गाउ में तो को लेके तब जहाँ लोगों को सहुलिय स्वायोग किया था लोग आगी उगुले नहीं है कोरोना आएगा कोरोना जाएगा मगर कोरोना कारेकाल में जिन्हों ने जो जो मदद की है और डोगरवार साब के पीछे में पूरी टीम खड़ी है अभी इन्होंने जितने नाम जो गिना है वे सब लोगों इनको बहुत च होता है करने वालों के लिए रोशनी होती है करने वालों के लिए प्रकाश होता है मगर जो नहीं करना चाहता है उसके लिए स्थे लिए थो डॉंगलवार सब क्या मार्वो दोशन करना चाहें कुछ नवजवां साती है मोद्ग शित्र में आना चाहते हैं का आज के जमाने में हमारे घर में बड़ा मकान बनाने से पहले हम को जर्ष बना सब कुछ समय के बाद में अपने आप उसको वह अच्छा भी रहे तो भी उसको डेट डिक्लेर कर दिया जाता डिस्मेंटल किया जाता है घर बना तो गाड़ी है तो 15 साल बाद यह हो जाएगी लेकिन सिक्सा है कि सिक्सा अगर आज मिली तो वह सिक्सा मुझे मिले तो मैं दस लोगों को दिना वह दस लोग सव लोगों को देंगे सव लोग हजारों को देंगे और सिक्सा जिस देश में मिल जाती है वह सिक्सा चाहे स्कूल में जाने वाली हो सामाजिक सिक्सा हो आर्थिक विकास की सिक्सा हो या कोई सामाजिक दाइत्व निकालने हो यह सारी सिक्सा पढ़ना europé में दैखे करने लिए निकला जोई कोई इस्पीखोड रहो और अपने बाल बच्चो को आंगे बोड़ो तीसरी बाद वेल्ट वरकॉर को यह बोलुगा मेरे सासन के अधिकारियों को भी बोलूगा कि अगर कोई करना चाहता है तो उसको करने की खुली इजाज़त दे दो वह क्या करना चाहता है वह तो आप से कुछ मंग नहीं रहा कुछ उसको इजाज़त दे जो उसके रिजल्ट देखो अगर वह सक्सेस होता है तो उसका पाइलट प्रोजेक्ट वहां सक्सेस दूसरे हर तालुक आमें दो हर जिल्ले को दे दो ऐसा करते करते हो जाएगा और मैं यह जित्ते भी हमारे बड़े लोग है कि ज पिसनल चीज होना चीए वहिकल दे दिया तो पूल ने रहता तो यह बाते मत तूम लेकिन वह करने की इजाज़त तो दे दो अगर कोई अगर एक पेसंद रहता है समय पे जाना है तो गाव में दस ड्राइवर मिल जाते कोई भी है तो उसके लिए वह सुविदा मिलना है और मेरा आज तक कोई बिल ठुका नहीं है मेरी कोई समस्य अभी तक के नहीं अगर यह सभी सारे समझ्जा हों सारे डॉक्टर्स बंदू है आने वाले जो भावी बनने आले पड़ रहे उन्होंने गवर्मेंट की इस्टूट में काम करने की जीद रखना चीए हर इंसान सब्सक्राइब करें तो बहुत सारी दुनिया बदल सकती हमारा रा काम अच्छा है यहां जाके सेवा दे सकते हैं और मुझे गौर्मेंट ने छे राज्यों में भेजा है मैंने बड़े दिल से किया और उसी का नतीजह है कि आज मुझे हर जगह का यह मैं बिहार गया जारकंड गया चतिजगड गया त्रिपूरा गया औरिशा गया अन्दबान निकोबार आइनन्ड गया मद्देप्रदेश बुपल में गया और यह सब जाने के लिए गौवर्मेंट ने मेरे को बढ़िया वर्स क्लास यह टिकेट बुक करवा है जाने के लिए आने के लिए रहने के लिए ट्रेनिंग लेने के लिए इससे और ज्यादा क्या हो तो आप एक बहुत बड़ी सेलिवरिटी हो आपको पूरे लोग जानते हैं अगर भविश्य में यदि कोई पार्टी चुनाव के लिए आपको खड़ा करने के लिए बोलती है या उमिद्वारी देती है तो क्या आप राजकारन में तो नहीं जाना ची है क्योंकि लोग मुझे मेरे सेवा के कारण भरोशा करते है और वह सेवा अगर मैं छोड़के दूसरी तरब चले जाओ तो मेरा वह काम जो है वह अधूरा रह कर दिए करना चाओंगा अगर जो हेल्फ के बारे में मेरे से ने सकते आर्थी कि इसमें ले सकते लोगों के इसमें जो सर्वे किया त्राइबल अधिवासी माताओ को खाने के लिए कुले ने रहते रहते हम यहां पर यह मिया मुक्त भारत के आपने भी कारेक्रम पंड़त क जो भावी तीडी आनुआली उसके लिए कारेक्रम होना चीए और वो करना चीए राजनीती अलग हूं और हमारी आरोग्य सेवा अलग है मैं हमेसा आखरी दम तक के आरोग्य सेवा करूंगा लेकिन यह नहीं कि मैं रखी से राजकार्निक नहीं ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट मेरे को राजकार्नी लोगों को मिलता है आज भी मेरे को यहां जिल्ले के पालत मंत्री का सपोर्ट मेरे मंत्री महोदय का सपोर्ट मेरे में भी राजकार्णी लोग है जो आरोगे सेवा छोड़के हमने हमने सोचा मेरे छोटे बहु ने सोचा था कि वह मैच में बोला कि तो यह सब्सेंटर में सेवा देने से दस हजार लोगों से देने से दस लाग को देना वह जिल्ला परसद में खड़ी हुई चूल के आई और आज वह बड़ी अखुस है घड़्चुली में हर गाव में खेड़े में कजबे में उसको जाना जाता है एक नाम लिया जाता है तो तुमको अगर सेवा का चांस मिलता है राजपारण एक बहुत बड़ा प्लिटिकल की जो है जिसने हस्तगत कर लिये वह दुनिया का संसार का सबसे बढ़ा इंसान हो और वह दुनिया को भी बहुत सुंदर बना सकता है बहुत सुंदर बना सकता है बिलकुल तो आप टी डॉक्टर चंद्र सुलेश डूंगरवा जिते की में हर कोई पढ़ना चाहता है मगर कुछ ऐसी कठे नहीं करना पड़ता है कि जिसके चलते हैं शिक्षा से वंशित होते जा रहे हैं ऐसे में प्रशासर हो सरकार हो या फिर सामाजी करे करता ऐसे परिसर में जाकर उन लोगों को आवेर्लेस करा करा कर कोई किसी घर म बनेंगा उसके साथ परिवार है वो पुरी तरह से मजबूत बनेंगा और जब वो मजबूत बनेंगा तो नैचरली देश मजबूत बनेंगा तो दर्शुक खास मुलाकत इसकारतम में आज के हमारे मेमान थे डॉक्टर चंद्रसूरेश डोंगरवार जी अगली बार फिर ह हम ऐसे इशार के और डॉक्टर को यहां पर हम आपसे रुगरू करवाएंगी किसे अलग बीशे को लेकर तब तक मुझे दीजे इजाज़त लेकिन सर आज आज आप हमारे बीशें के स्टूडिय में आएं और जिस परकार से खास मुलाकात के माद्दें से जो अवेर्नेस नमश्काव, नमस्काव, नमस्काव, नमस्काव.